हेलो गाइस, aap sabhi ka mere YouTube channel cgpsc HUB POINT पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान प्रश्न, है ना। ये जो है आपका आने वाले सभी एग्जामों के लिए ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकते हैं, ठीक है। भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, ठीक है फ्रेंड। तो आप जो है सब्सक्राइब करें और साथ में जो है बेल आइकन दबाएं और लाइक कीजिएगा, ठीक है। तो पहला प्रश्न कहता है कि छत्तीसगढ़ के किसानों का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार कौन सा है, है ना, कौन है ना ये, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ के किसानों का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार कौन सा है, है ना। चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि छत्तीसगढ़ के सबसे किसानों का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार कौन सा है, ठीक है। ऑप्शन ए में दिया है आपका भोजली, ऑप्शन बी में दिया है आपका तीजा, ऑप्शन सी में दिया है हरेली और ऑप्शन डी में दिया है आपका बहुरा चौथ, ठीक है। तो भोजली तो हो ही नहीं सकता, आज है, है ना। भोजली का जो त्यौहार है वो आज है, ठीक है। तो भोजली त्यौहार की आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं मैं, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हरेली। हरेली जो है छत्तीसगढ़ के किसानों का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार जो है आपका हरेली है, ठीक है फ्रेंड। हरेली जो है छत्तीसगढ़ के किसानों का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है और ये त्यौहार जो है छत्तीसगढ़ का प्रथम त्यौहार माना जाता है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ का प्रथम त्यौहार भी हरेली है, क्लियर है। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर दूसरा की बात करें तो सतनामी पंथियों द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य जो है किया जाता है, ठीक है। तो चार ऑप्शन दिए हैं, उसमें से जो है सतनामी पंथियों द्वारा जो है कौन सा नृत्य किया जाता है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर दूसरा, ठीक है। तो ऑप्शन ए में दिया है आपका सुआ नृत्य, ऑप्शन बी में दिया है आपका पंथी, ऑप्शन सी में दिया है गौर, ऑप्शन डी में दिया है आपका मांदरी, ठीक है। तो यदि आपको आंसर मालूम है, है ना, तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दे सकते हैं, ठीक है। तो सतनाम पंथियों द्वारा जो है नृत्य किया जाता है वो है आपका पंथी नृत्य, ठीक है। तो पंथी नृत्य जो है सतनाम पंथियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। इसमें जो है पंथी नृत्य में जो है बाबा गुरु घासीदास के द्वारा जो है दिए गए उपदेशों को जो है आम जनता तक पहुंचाने का काम जो है पंथी नृत्य के माध्यम से किया जाता है, ठीक है। इसमें जो है पंथी नृत्य में पुरुष और महिलाएं दोनों भाग लेती है, ठीक है। पंथी नृत्य जो है करते हैं और महिलाएं के द्वारा भी पंथी नृत्य किया जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर तीसरा। प्रश्न नंबर तीसरा में कहता है कि छत्तीसगढ़ी लोकगीतों का राजा किसको कहा जाता है। तो छत्तीसगढ़ी लोकगीतों का राजा किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए में दिया है आपका पंडवानी, ऑप्शन बी में दिया है आपका कर्मा, ऑप्शन सी में दिया है आपका ददरिया और ऑप्शन डी में दिया है आपका पंथी।
ठीक है, तो छत्तीसगढ़ी लोकगीतों का राजा जो है आपका option number C correct answer हो जाएगा, ददरिया को कहा जाता है लोकगीतों का राजा। छत्तीसगढ़ी लोकगीतों का राजा जो है ददरिया को कहा जाता है। ठीक है, यदि प्रश्न का लेवल अच्छा लग रहा हो तो आप जो है हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें जो नए फ्रेंड हैं। ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है मेरे YouTube channel को लाइक ना मनोबल बढ़ाइएगा। ठीक है, प्रश्न नंबर चौथा कहता है कि निम्नलिखित में से कौन पंडवानी से संबंधित है। ठीक है, तो चार व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं, उनमें से दो व्यक्तियों के नाम बताना है कि पंडवानी से संबंधित कौन-कौन है। ठीक है, तो ऑप्शन देखें, option A Jhaduram Dewangan, option B Bhaiyalal Hedau, option C Punaram Nishad, option D Kartik Ram Sahu. ठीक है, तो कार्तिक राम साहू तो हो ही नहीं सकते। ठीक है, भैयालाल हेड़ऊ भी नहीं है, पन, मतलब पंडवानी से संबंधित। आपका पंडवानी से संबंधित है झाड़ू राम देवांगन और पूना पूना राम निषाद जो है पंडवानी से संबंधित है। ए और सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंडवानी से संबंधित है आपका झाड़ू राम देवांगन और ऑप्शन सी में दिया है आपका पूनाराम निषाद। ठीक है, अगला प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर पांचवा कहता है कि बिरहोर जनजाति के युवा गृह को किस नाम से जाना जाता है। जो बिरहोर जनजाति का जो युवा गृह है उसको किस नाम से जाना जाता है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर पांचवा। ऑप्शन ए में दिया है घोटुल, ऑप्शन बी में दिया है आपका धुमकुरिया, ऑप्शन सी में दिया है आपका गीतोना और ऑप्शन बी में दिया है आपका, डी में दिया है आपका रंगबंग। ठीक है, तो बिरहोर जनजाति के युवा गृह को जो है आपका कहा जाता है गीतोना के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो बिरहोर जनजाति के युवा गृह को जो है गीतोना के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और घोटुल जो है मुरिया जनजाति के युवा गृह का नाम है, धुमकुरिया उरांव जनजाति के युवा गृह का नाम है और घांगा किस जनजाति के युवा गृह का नाम है। ठीक है, और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर पांचवा का option number C correct answer हो जाएगा गीतोना। ठीक है, अगला प्रश्न की बात करें, प्रश्न नंबर छठवां। प्रश्न नंबर छठवां की बात करें कि सेवक का काम कौन सी जनजाति करती है। जो सेवक का काम है, है ना, वो कौन सी कौन सी जनजाति करती है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर छठवां। ऑप्शन ए में दिया है आपका हलबा जनजाति, ऑप्शन बी में दिया है आपका भतरा जनजाति, ऑप्शन सी में दिया है आपका कोरकू जनजाति और ऑप्शन डी में दिया है आपका कमर जनजाति। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भतरा जनजाति जो है सेवा का काम करने वाली जनजाति है। ठीक है, सेवक का जो काम करती है वो भतरा जनजाति करती है। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर छठवां का भतरा जनजाति। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी, बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद बात करें प्रश्न नंबर सातवां की, तो प्रश्न नंबर सातवां की बात करें तो कुरुख कौन सी जनजाति द्वारा बोली जाती है? ठीक है, तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कुरुख जो है कौन सी जनजाति के द्वारा बोली जाने वाली बोली है। ठीक है, तो ऑप्शन ए में दिया है आपका गोंड जनजाति, ऑप्शन बी में दिया है उरांव जनजाति, ऑप्शन सी में दिया है बैगा जनजाति और ऑप्शन डी में दिया है आपका बिरहोर जनजाति। ठीक है, तो कुरुख बोली का जो प्रयोग है, है ना, तो जो कुरुख बोली का जो प्रयोग है वो आपका option number B correct answer हो जाएगा। उरांव जनजाति के द्वारा जो है बोले जाने वाली बोली है आपका कुरुख। ठीक है, तो उरांव जनजाति के द्वारा बोली जाती है आपका कुरुख बोली का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, क्लियर होते जा रहा है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर आठवां। प्रश्न नंबर आठवां की बात करें तो लोहा गलाने का काम कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है? लोहा गलाने का जो काम है वो कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है, यह प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर आठवां। ठीक है, तो ऑप्शन ए में दिया है आपका हलबा जनजाति, ऑप्शन बी में दिया है आपका अंगरिया जनजाति, ऑप्शन सी में दिया है आपका गोंड जनजाति और ऑप्शन डी में दिया है आपका इनमें से सभी। ठीक है, तो लोहा गलाने वाली जनजाति जो है आपका ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अंगरिया जनजाति। अंगरिया जनजाति के द्वारा जो है लोहा गलाने का काम करती है। ठीक है, लोहा गलाने वाला जो व्यवसाय है वो जो है अंगरिया जनजाति के द्वारा किया जाता है। क्लियर है। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर नौवां। प्रश्न नंबर नौवां की बात करें तो राउत नाचा किसके द्वारा किया जाता है? जो राउत नाचा है वो किसके द्वारा किया जाता है, यह प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर नौवां। ठीक है, तो ऑप्शन ए में दिया है केवल पुरुष, ऑप्शन बी में दिया है केवल महिलाएं, ऑप्शन सी में दिया है पुरुष और महिलाएं दोनों, ऑप्शन नंबर डी दिया है आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा केवल पुरुष के द्वारा जो है राउत नाचा किया जाता है। केवल पुरुष के द्वारा जो है राउत नाचा का आयोजन किया जाता है। ठीक है, केवल इसमें पुरुष ही करते हैं, है ना, और परी की भूमिका भी जो है पुरुष के द्वारा निभाई जाती है। क्लियर है यहाँ तक। अगला प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर दसवां। प्रश्न नंबर दसवां की बात करें तो धरती मोर परान के रचनाकार कौन है? धरती मोर परान के रचनाकार कौन है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर दसवां। ऑप्शन ए में दिया है आपका मुकुटधर पांडे, ऑप्शन बी में दिया है आपका विनय पाठक, ऑप्शन सी में दिया है आपका गेंदराम सागर और ऑप्शन डी में दिया है आपका पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गेंदराम सागर जो है धरती मोर परान के रचनाकार है। ठीक है, तो धरती मोर परान के रचनाकार कौन है? गेंदराम सागर है। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर चलें।
तो प्रश्न नंबर ग्यारहवा कहता है कि जे जेठौनी निम्नलिखित में से किस माह में मनाते हैं? ठीक है, तो जे उठौनी जो है किस माह में मनाते हैं, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर ग्यारहवा। ऑप्शन ए में दिया है आपका बैसाख, ऑप्शन बी में दिया है कार्तिक, ऑप्शन सी में दिया है आपका अगहन और ऑप्शन डी में दिया है आपका फागुन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कार्तिक में जो है आपका, है ना, कार्तिक में जो है आपका जेठौनी मनाया जाता है। ठीक है, तो जेठौनी जो मनाया जाता है वो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कार्तिक माह में जो है जेठौनी मनाया जाता है। क्लियर है यहाँ तक? अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर बारहवा। प्रश्न नंबर बारहवा की बात करें तो छत्तीसगढ़ के किस लोकगीत में गंगा का नाम बार बार आता है? तो छत्तीसगढ़ के ऐसा कौन सा लोकगीत है जिसमें गंगा का नाम जो है बार बार आता है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर बारहवा में। ठीक है, तो ऑप्शन ए में दिया है सुआ, ऑप्शन बी में दिया है भोजली, ऑप्शन सी में दिया है कर्मा और ऑप्शन डी में दिया है इनमें से सभी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा भोजली गीत में जो है गंगा का नाम जो है बार बार आता है। गंगा का नाम जो है बार बार आता है आपका भोजली गीत में। ठीक है, आज भोजली त्यौहार भी है, ठीक है, इसलिए मैं इस क्वेश्चन को लिया हूँ। तो गंगा का नाम जो है बार बार आता है आपका भोजली गीत में। ठीक है, बहुत अच्छा गीत है, सुनिएगा कभी। अगला प्रश्न की बात करें, प्रश्न नंबर तेरहवा। प्रश्न नंबर तेरहवा की बात करें, द अंगरिया, द अंगरिया नामक पुस्तक किसकी है? द अंगरिया नामक पुस्तक जो है किसकी है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर तेरहवा। ऑप्शन ए में दिया है दयाशंकर नाग, ऑप्शन बी में दिया है पीवी नायक, ऑप्शन सी में दिया है वे, वेरियर एल्विन और ऑप्शन डी में दिया है आपका श्यामाचरण। ठीक है, तो द अंगरिया जो है आपका ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एल्विन की पुस्तक है। ठीक है, द अंगरिया जो है वेरियर एल्विन की पुस्तक है। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, द अंगरिया जो है आपका वेरियर एल्विन की पुस्तक है। क्लियर है? अगला प्रश्न देखें, प्रश्न नंबर चौदह की बात करें तो देवदास बंजारे का संबंध किससे है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर चौथा में। ठीक है, तो देवदास बंजारे का संबंध है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर चौदह में। ऑप्शन ए में दिया है राउत नाचा, ऑप्शन बी में दिया है आपका पंथी, ऑप्शन सी में दिया है सुआ और ऑप्शन डी में दिया है इनमें से सभी।
ठीक है, तो देवदास बंजारे का संबंध है आपका पंथी से। ठीक है, पंथी से जो है देवदास बंजारे का संबंध है। बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन, बे बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन और बेहद फेमस क्वेश्चन है ये आपका, देवदास बंजारे का संबंध किससे है, ये ऑप्शन हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंथी से। ठीक है, तो अभी तक जिसने भी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड, तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ठीक है, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।